हाँ जी, hello and welcome on Zontech digital platform. Friends, जैसा हमारा सेशन चल रहा है, ये हमारा सिक्स नंबर की टेस्ट सीरीज है इंपॉर्टेंट फोर्टी क्वेश्चंस को लेके, जो नॉन टेक के मैक्सिमम सिलेबस को कवर करते हैं। जैसा आप जानते हैं कि हम टेस्ट पेपर फर्स्ट से सिक्स पेपर तक आ चुके हैं। फिफ्थ जो फाइव पेपर्स हैं उसका हमने एनालिसिस किया इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, जो आपके डीएलबी के एग्जाम के लिहाज से कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट आपके लिए साबित होंगे। यहाँ पर जोनटेक के अंदर जो टेक फील्ड है और नॉन टेक, इस दोनों के अलग अलग फैकल्टी आके आपको टाइमली यहाँ पर टेस्ट सीरीज के सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रही है, जिससे आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, अपना सिलेक्शन फाइनल कर सकते हैं। सो टाइम भी काफ़ी कम रहा है, मई के अंदर तो आपका एग्जाम प्रपोज्ड है, और इस लिहाज से ज़्यादा इन डिटेल स्टडी न करते हुए हम थोड़ा शॉर्ट में चलेंगे, रैपिड फायर के अंदर चलेंगे। कम टाइम के अंदर आपको मेरा प्रयास रहेगा मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व कराने का। एक तरीके से ये जो मॉड्यूल है वो कहीं ना कहीं आपकी जो प्रिपरेशन है उसको टचअप करने का है। आप कम से कम एक साल से लगातार कंटिन्यूस पढ़ रहे हैं ऑफलाइन ऑनलाइन, तो लास्ट के टाइम में जो रिवीजन है उस रिवीजन के साथ अपने आप को आप कहाँ तक पाते हो, कहाँ तक आपका स्टैंड होता है, उसको देखने की बात इन क्वेश्चनों के जरिए। अगर जहाँ क्वेश्चन के अंदर मैं आपको आंसर्स पूछ रहा हूँ, अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको पता चलेगा आपकी लेवल ऑफ प्रिपरेशन कितनी है, आप कितने हिसाब तक कितनी तैयारी आप कर चुके हैं, वो कहीं ना कहीं आपको इससे जानकारी मिलेगी। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे जो पेपर नंबर सिक्स है उसके सॉल्यूशंस, क्वेश्चन विद सॉल्यूशंस को। जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है आपके लिए, from which part of the area of the flow of river Kantli in Shekhawati is known. Shekhawati में कांतली नदी के प्रवाह का क्षेत्र किस भाग में जाना जाता है? यहाँ पे कांतली नदी की बात हो रही है और यहाँ इसका प्रवाह का क्षेत्र। देखिए, जब भी आपसे रिवर सिस्टम के अंदर क्वेश्चन पूछे, मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, कहीं भी अगर आपको रिवर सिस्टम के बारे में अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो सबसे पहले इसका लोकेशन आप जरूर याद रखिए कि ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है। लोकेशंस के बाद आप देखिए इसका जो ड्रेनेज पैटर्न है, यानी ड्रेनेज पैटर्न मतलब कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट से फ्लो होके ये मर्ज होती है, तो वो आपको डिस्ट्रिक्ट्स थोड़े याद होने चाहिए। और साथ में इससे रिलेटेड जो ट्रिब्यूटरीज हैं, इसकी जो सहायक नदियां हैं, उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए जब आप रिवर सिस्टम को पढ़ते हैं। राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर आप पढ़ेंगे प्रमुख नदियां, तो थोड़ा सा आपको एनालिसिस होना चाहिए। और साथ में जो रिवर प्रोजेक्ट इस पे बने हुए हैं, जैसे माही बजाज परियोजना है, चंबल परियोजना, सिद्धमुख नौहर है, इंदिरा गांधी कैनाल सिस्टम, तो इसमें थोड़ा सा आपको इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन की ओर आते हैं। पूछा जा रहा है कांतली नदी के प्रवाह का क्षेत्र किस भाग से माना जाता है।
किस भाग से जाना जाता है? तोरावाटी, देवड़ावाटी, चंद्रावाटी, हाड़ौती, ये चार ऑप्शंस हैं, इसके अंदर से आपको जानकारी लेनी है। तो इसका राइट आंसर होगा तोरावाटी। जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका ऑप्शन होगा तोरावाटी रीजन। कांतली नदी आप जानते हैं, ये हम बात करें इनलैंड रिवर की, जो अंतर्वर्ती नदियां उसकी बात हो रही है। जैसे आप राजस्थान के अंदर नदियों के बारे में पढ़ते हैं तो आप वहां पढ़ा करते हैं कि बंगाल की खाड़ी की ओर विसर्जित होने वाली नदियां, river drainage to drain to Bay of Bengal, और दूसरा जो अरेबियन सी है अरब सागर की ओर। और बट, बट कुछ नदियां हैं वो राजस्थान के अंतर्वर्ती नदियों के अंदर गिनी जाती हैं, इनलैंड है, वो राजस्थान के अंदर ही इसका ड्रेनेज होता है, ये बाद में जाके इसमें लुप्त हो जाती है, एक्सटिंक्ट हो जाती है, मर्ज हो जाती है। तो उसके संदर्भ में इसको कहा जाता है अंतर्वर्ती नदियां या इनलैंड रिवर्स। ये जो इनलैंड रिवर्स है ये आप जरूर पढ़ के जाइएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं इनलैंड रिवर्स के बारे में, लिमिटेड ही है, ज़्यादा इतनी संख्या में भी नहीं है कि आपको पढ़ने में दिक्कत आए। तो यहाँ पर जो कांतली नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है उसको कहा जाता है तोरावाटी। और कांतली नदी की बात करें तो ये पूर्ण बहाव की दृष्टि से सबसे लंबी नदी है, मौसमी नदी भी है। और आपको बताना है इसके स्थल पर, इस नदी के तट पर कौन सी सभ्यता का निर्माण हुआ। ये आपके सिलेबस का ही पार्ट है, आपको बताना है कौन सी ऐसी सभ्यता है, कौन सी ऐसी सिविलाइजेशन है जो कांतली नदी को रिफ्लेक्ट करती है। ओके, ये आपको मुझे बताना है। इसकी लोकेशन तो आप जानते हैं सीकर के अंदर ये क्षेत्र है, झुंझुनू को दो भागों में डिवाइड करती है। तो ये आपका ऑप्शन हो गया ए, तोरावाटी। देवड़ावाटी तो आप जानते हैं, देवड़ावाटी कहने का मतलब एक राजस्थान डायलेक्ट है। राजस्थान की जो भाषा के अंदर भी आप पढ़ोगे राजस्थानी, वहाँ देवड़ावाटी आती है, अहीरवाटी आती है, राठी आती है, उसके बाद वागड़ी, मालवी, मेवाती, रांगड़ी, ये सब आपने पढ़ा होगा। देवड़ावाटी वाला जो एरिया, जो आपका सिरोही वाला एरिया पड़ता है, वहां की ओर क्षेत्र है हाड़ौती, आप जानते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number two, which of following is an incompatible pair. यहाँ पे इनकॉम्पिटेबल पेयर की बात की गई है। यहाँ पे जो निक नेम है और जो फील्ड है, जो प्रचलित नाम और क्षेत्र उनकी बात की जा रही है, उसके अंदर कौन सा इनकॉम्पिटेबल या असंगत है, वो आपको यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन को पहचानना है। बेसिकली जो क्वेश्चन है वो आपके राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर जो हिस्टोरिकल नेम ऑफ यूनिट है उसके अंदर से पूछा गया है। और यहाँ पे पूछा जा रहा है ऑप्शन ए के अंदर थली, ये वाला जो निक नेम है वो किसका है, उसके बाद भोराट, मेरवाड़ा और माल क्षेत्र, ये क्षेत्र के नाम है। जैसा मैंने आपको प्रीवियस टेस्ट सीरीज सॉल्यूशन में भी बताया कि जैसा आज का हम राजस्थान देख रहे हैं, जहां पे हम प्रेजेंटली देख, देख रहे हैं, ये एक आफ्टर इंटीग्रेशन के बाद इसको दिए गए नाम है। प्राचीन समय के अंदर in ancient period of time Rajasthan के अलग अलग क्षेत्रों के अलग अलग नाम थे, रियासतें थी, प्रिंसली स्टेट, जैसे मारवाड़, मेवाड़, वागड़, कांठल, जांगल, सपाल दक्ष, छत्रपुर वगैरह वगैरह एक्सेट्रा। तो ये उनके बारे में पूछा गया क्वेश्चन है, उस पर्टिकुलर एरिया को क्या कहते हैं। जैसे अभी मैं रह रहा हूँ जयपुर के अंदर, इसको कहा जाता है ढूंढाड़ क्षेत्र। तो यहाँ यही पूछा जा रहा है कौन सा इसके अंदर मिसमैच्ड है, इनकरेक्ट है, असंगत है, वो आपको पहचान करनी है।
जैसे थली की बात हो रही है, बीकानेर, गंगानगर, चुरू डेजर्ट पार्ट, तो ये ऑप्शन तो आपका सही है। भोराट की बात हो रही है तो गोगुंदा एंड कुंभलगढ़ राजसमंद प्लेटू, ये पठारी क्षेत्र है, ये वाला ऑप्शन भी सही है। मेरवाड़ा, मेरवाड़ा लिखा गया है Ajmer and Diver area of Rajsamand, तो जो अजमेर और दिवेर रीजन है, जो मेरवाड़ा क्षेत्र, ये भी सही है। माल लिखा हुआ है the land of Bhilwara and Tonk district, देखिए ये जो है वो यहाँ पर रॉन्गली यहाँ पर दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका होगा गलत, कि जो भीलवाड़ा और टोंक का भूभाग है ये यहाँ पर मिसमैच्ड है या असंगतियों में है, क्योंकि जो माल वाला क्षेत्र है वो आपका ऊपर माल और खेराड़ इन दोनों से मिलकर बना होता है। और बेसिकली ये जो यहाँ स्टेटमेंट दिया गया है ये आपका कहलाता है खेराड़, ये खेराड़ से संबंधित है भीलवाड़ा टोंक जिले का जो भूभाग है। माल तो जब होता है जब ऊपर माल और आपका जो खेराड़ वाला एरिया मर्ज होता है उसको कहा जाता है माल खेराड़। तो यहाँ पर ये ऑप्शन यहाँ पर मिसमैच है। जैसा कि अगर हम देखें मैप के अंदर, तो मैप के अंदर अलग अलग एरियाज के अलग अलग नाम हैं। जैसे जो गंगानगर वाला जो एरिया है उसको योद्धेय प्रदेश कहा जाता है। ये जो बीकानेर नागौर वाला एरिया है वो आपका जांगल हो गया। ये जैसलमेर वाला मांडधरा, जाबालीपुर जालोर वाला एरिया, मल्लीनाथ की तपोभूमि मालानी, ये जो बाड़मेर वाला रीजन आ गया। उसके बाद बांसवाड़ा डूंगरपुर वागड़ हो गया, प्रतापगढ़ जिसे कांठल कहा जाता है, ढूंढाड़ वाला एरिया, मेरवाड़ा जो आपका अजमेर और राजसमंद पाली वाला जो एरिया है अरावली पर्वत से घिरा हुआ, वो आपका मेरवाड़ा कहा जाता है। और यही चीजें आपके राजस्थान इकोनॉमिक में भी काम आएंगी। जो राजस्थान की अर्थव्यवस्था आप पढ़ोगे उसके अंदर जो सरकारी परियोजना है, सरकारी योजना है, स्कीम्स हैं, वो भी इन क्षेत्रों के विकास के लिए, मेवात विकास कार्यक्रम, उसके बाद आप देखेंगे मेरवाड़ा का जो कार्यक्रम है, डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम, ये सभी वहां पे भी नाम रिपीट होंगे। तो आप अच्छी तरीके से इसको समझिए। हर टेस्ट सीरीज के अंदर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप हो रहा है क्योंकि बेसिक ये पार्ट है आपका राजस्थान ज्योग्राफी का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Which sanctuary has the largest number of the crocodiles in the world? विश्व में सबसे ज्यादा घड़ियाल किस जिले अभ्यारण्य में है? चार ऑप्शन है, national Chambal sanctuary, Bandhavgarh national park, Kanha national park, Ranthambore national park. चार पार्क की बात की गई है और यहां पर आपको पता लगाना है largest number of crocodiles in the world. देखिए जब भी आप राजस्थान ज्योग्राफी के अंदर पढ़ते हैं तो वहां पे आपको वो जो वाइल्ड लाइफ है, जो आपका एनवायरनमेंट वाला, इकोलॉजी वाला सेक्शन है, उसको पढ़ना है। ये राजस्थान नहीं, साथ साथ इंडिया एज वेल, इंडिया का जो भी पोर्शन उसको पढ़ना है कि कौन से सेंचुरी कहाँ पे है, कौन से लोकेशन में, कर्नाटक में कौन सा सेंचुरी, कौन सा अभ्यारण्य है, बांधवगढ़ कहाँ पे है, पन्ना कहाँ पे, पेंच अभ्यारण्य वो और कहाँ कहाँ पे, महाराष्ट्र में है, मध्य प्रदेश में है, सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है, सबसे छोटा टाइगर रिजर्व कौन सा है, ये जो चीजें हैं हमेशा पूछी जाती हैं, एक तरीके से ये स्टेटिक जीके के अंदर भी आता है। अब यहाँ पे हम पूछ रहे हैं क्रोकोडाइल्स के बारे में, चार ऑप्शन है, तो ये आए दिन न्यूज के अंदर भी आप पढ़ते हो, अगर आप न्यूज़ पेपर्स पढ़ते हो तो उसके अंदर भी आता है कि जो क्रोकोडाइल ने शिकार किया, जो वहां पे जो शेफील्ड था वो बकरी बकरी चराने गया तो उस समय उसको पकड़ लिया गया। तो चंबल के अंदर जो पाए जाने वाले घड़ियाल हैं उसकी यहाँ बात होती है। रिसेंटली अभी टू डेज एगो ही मैंने न्यूज़ पढ़ी थी न्यूज़ पेपर्स के अंदर। तो कहीं ना कहीं अगर आप डेली रूटीन में भी जनरल अवेयरनेस से अवेयर होते हो तो आप सही क्वेश्चन कर सकते हैं। यानी कुल मिला के बात यह है कि आपको अवेयर रहना है, और आपका जो सिलेबस के अंदर लिखा गया हुआ पोर्शन भी यही लिखा है, जनरल अवेयरनेस, जो सामान्य जागरूकता अगर आप में है तो आप क्वेश्चन सही कर पाओगे। और यहाँ पर चार ऑप्शंस के अंदर आपको राइट करना है, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य, national Chambal sanctuary is the right answer of question three. National Chambal जो सेंचुरी है उसमें आपको क्रोकोडाइल्स की संख्या देखने को मिलती है। ये एक तरीके से राजस्थान, एमपी और यूपी, इसके ट्राई जंक्शन पर ये आपको देखने को मिलेगा। ट्राई जंक्शन पे आपको देखने को मिलेगा ये सेंचुरी राजस्थान, एमपी और यूपी में, जहां पे क्रोकोडाइल्स, क्रोकोडाइल्स की संख्या काफी ज्यादा है। साथ में अगर हम इसकी स्थापना की बात करते हैं, इसके एस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं, तो 1979 के अंदर इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। 1979 on the bank of river Chambal. Chambal के वहां पर नदी है, उसमें उसके जो ट्राई जंक्शन पे ये जो सेंचुरी उसको एस्टेब्लिश किया गया था इन 1979। आप चंबल से संबंधित मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे चंबल कहाँ से ओरिजिनेट होती है, चंबल का ओरिजिन कहाँ है और इसकी सहायक नदियां कौन सी हैं, ये मेरा आपसे क्वेश्चन है। ये आप पे डिपेंड है, आप इसका आंसर देते हैं या नहीं देते हैं। बाकी मेरे ऐसी डिमांड है, ऐसा फीडबैक मैं चाहता हूं कि आपकी लेवल ऑफ प्रिपरेशन कहाँ तक है जो मैं समझ पाऊँ। तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है चंबल का ओरिजिन कहाँ है, चंबल की ट्रिब्यूटरीज कहाँ कौन सी हैं, और साथ में इस नदी पर बनाए गए राजस्थान में प्रमुख बांध, इंपॉर्टेंट डैम, ये आपको मुझे बताना है इस चंबल के बारे में। ओके, कमेंट सेक्शन में आप आंसर्स दीजिएगा, थोड़ा पार्टिसिपेट कीजिएगा तो आपके लिए बेनिफिट है। अगर आप कुछ टाइप करके कमेंट सेक्शन में लिखते हैं तो दूसरे स्टूडेंट के लिए भी फायदा हो जाएगा, वो भी उसको रीड करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर।
50 centimetre which are the forest found in areas with less rainfall. 50 semi से कम वर्षा के क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन कौन से हैं? यहाँ पर फॉरेस्ट की बात हो रही है, मैं फिर कह रहा हूँ जब भी आप एग्जाम के अंदर जाएं फॉरेस्ट रिपोर्ट राजस्थान की जरूर पढ़े और इंडिया की भी पढ़े। इंडिया के अंदर कौन से स्टेट के अंदर फॉरेस्ट ज्यादा है, हाल ही में किन राज्यों के अंदर वनों की संख्या, वनों की क्षेत्रफल में बढ़ोतरी पाई गई है, ये ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और राजस्थान में भी आपको पढ़ के, पढ़ के जाना है एरिया वाइज कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पर फॉरेस्ट ज्यादा है, परसेंटेज के अकॉर्डिंग कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर फॉरेस्ट ज्यादा है। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे। और यहाँ पे पूछा जा रहा है 50 सेमी से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन कौन से हैं? उपोष्ण कटिबंधीय, सब ट्रॉपिकल, ड्राई और डेजर्ट, टिक और नन ऑफ अबव। चार हैं ऑप्शन, आप आंसर्स देने की कोशिश कीजिए कौन सा आंसर है। मैं बार बार स्लाइड से दूर हो जाता हूं जिससे आप अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को रीड कर पाएं। बताएं इसका आंसर्स क्या होगा। अगर आप ऑप्शन नंबर बी पे जा रहे हैं तो ये कहने का मतलब आप राइट आंसर्स की ओर हैं। ड्राई और डेजर्ट, डेजर्ट के अंदर आप जानते हैं वेजिटेशन बहुत कम होती है, वनस्पति की मात्रा ही कम होती है। जो भी ट्रीज होते हैं वो जीरोफाइटिक ट्री होते हैं। आपने नाम सुना होगा, एक वेजिटेशन होती है जेरोफाइटिक। ये जो जेरोफाइटिक है ये आपको देखने को मिलेगा डेजर्ट एरिया के अंदर। जो डेजर्ट एरिया है वहां पे आपको जेरोफाइटिक देखने को मिलेगा वेजिटेशन। यहाँ पर जो रेनफॉल है, जो रेनफॉल है या वर्षा की मात्रा है वो होती है कम। अगर कॉपेन की बात करते हैं तो इसको बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू को डिनोट किया गया है। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू इसके लिए जो क्लाइमेटिक डिवीजन के अंदर दिया गया है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। दूसरा अगर हम देखते हैं यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट जो वेजिटेशन है उसके अंदर जैसे आपका खेजड़ी वगैरह, वाइल्ड लाइफ देखें तो जो आपकी चिंकारा वगैरह जो क्षेत्र है, जो एनिमल्स हैं वो आपको देखने को मिलता है वाइल्ड लाइफ के अंदर। सेवन घास वगैरह जितना आपने पढ़ा है वो आपके इस एरिया का फीचर्स है। नेक्स्ट बढ़ते हैं question number five, in which district of Rajasthan Walra cultivation of jhuming system is done. Rajasthan के किस जिले में झूमिंग प्रणाली की वालरा खेती होती है? देखिए कोई भी क्वेश्चन पढ़े, read entire question properly then proceed your statement making process. Okay, जब आप पढ़ें एक बार क्वेश्चन की क्या डिमांड है उसको पढ़ के फिर आंसर दीजिए, नहीं तो आप गलत कर, कर दोगे जल्दबाजी में। हमेशा एक बार हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़िए, इंग्लिश को ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए क्योंकि आरपीएससी भी यही मानता है जो इंग्लिश वाला है वही वैलिड है, तो आप इसमें क्लेम नहीं कर सकते हिंदी के अंदर एक गलत क्वेश्चन आया है। तो आपको यहाँ पूछा गया है झूमिंग कल्टीवेशन के बारे में। ये जो आपका एग्रीकल्चर वाला क्वेश्चन है, जो राजस्थान के एग्रीकल्चर की हम बात कर रहे हैं, और यहाँ पे पूछा गया है झूमिंग।
झूमिंग एग्रीकल्चर का मतलब होता है क्या? झूमिंग प्रणाली बेसिकली जो इंडिया के नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न वाले जो स्टेट्स हैं, जैसे मेघालय, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, वो वाला जो एरिया है, वहाँ पर की जाने वाली जो कृषि है, जो एग्रीकल्चर है, वो झूमिंग कृषि के नाम से जानी जाती है, झूमिंग प्रणाली, झूमिंग कल्टीवेशन। ओके, अब ये जो झूमिंग कल्टीवेशन है वो बेसिकली कोई कल्टीवेशन का एक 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 तरीके से कोई विशेष कोई बात नहीं कि इसको किसी और तरीके से इसको झूमिंग कहा जा रहा है, कोई इसकी स्पेशल इसका कोई रीजन है। देखिए, झूमिंग का मतलब यही है कि जो एंशिएंट टाइम के अंदर जो कल्टीवेशन का प्रोसेस आ रहा है वही झूमिंग कृषि कहा जाता है। इसमें क्या करते हैं, जैसे कहा जाता है कि piece of land be cleared and burn and use for cultivation, यानी कोई भी जमीन का क्षेत्र है, कोई भी लैंड है, और ये जो लैंड का एरिया है इसको पड़ती रखा जाता है, फिर उसको एक तरीके से बर्न किया जाता है और बाद में जो रेजिड्यू बना जाता है उसको जमीन को छोड़ के फिर आगे की ओर फिर बढ़ दिया जाता है, वहां पे कल्टीवेशन करने के बाद फिर आगे मूव फॉरवर्ड करते हैं। तो इसे कहा जाता है झूमिंग कृषि। और ये जो झूमिंग कृषि है उसका अलग अलग क्षेत्र के अंदर अलग अलग नाम है। नॉर्थ ईस्ट में अंदर हम कहते हैं इसको झूमिंग। जब हम राजस्थान के अंदर आते हैं तो इसको कहा जाता है वालरा और दजिया, नाम सुने होंगे आपने। ये हमारे राजस्थान के संदर्भ के अंदर है। अगर हम वर्ल्ड के संदर्भ में जाए, ये तो हमारे राजस्थान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर है। अगर मैं वर्ल्ड के, विश्व के संदर्भ में जाता हूं इन रेफरेंस टू वर्ल्ड, तो यहां पे जैसे मिल्पा, रोका, कोनुको, ऐसे अलग अलग नाम है पर्टिकुलर एरिया, जैसे ब्राजील में रोका कहा जाता है, मिल्पा आपके मैक्सिको, ऐसे अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग देशों में इसके झूमिंग कृषि के नाम है। राजस्थान में हम वालरा और दजिया कहते हैं। अब एक डिफरेंस ये भी समझना है कि ये जो ट्राइबल एरियाज हैं वहां पे झूमिंग मैक्सिमम जो कल्टीवेशन है उसको की जाती है, और इसी झूमिंग कल्टीवेशन का दूसरा नाम है शिफ्टिंग कल्टीवेशन। शिफ्टिंग कल्टीवेशन या हिंदी में कहे स्थानांतरित कृषि। ये जो झूमिंग कृषि है उसका दूसरा नाम होता है स्थानांतरित कृषि। इंग्लिश में याद रखें अच्छा है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। शिफ्ट की जाती जो लैंड है उसको यूज कर लिया, उसमें एक तरीके से उसको बर्न करके और बाद में फिर आगे की ओर मूव फॉरवर्ड किया जाता है, वहां पर कल्टीवेशन करने के बाद फिर उस एरिया को छोड़ दिया जाता है। इस तरीके से इसको शिफ्ट किया जाता है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है, और इसे स्थानांतरित कृषि या शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं। या दूसरा कहा जाता है slash and burn, slash and burn cultivation, ये भी इसका नाम है, slash and burn cultivation. Hindi तो इसका बहुत ही है, कोई कर्तन जलन कृषि इस टाइप से, आप वो छोड़िए, इंग्लिश वाला याद रखिए, slash and burn cultivation also known झूमिंग कल्टीवेशन। ठीक है, तो तीन नाम तो मैंने आपको बताया, jhuming cultivation, shifting cultivation and slash and burn cultivation. ये आपके एक तरीके से हो गई झूमिंग कृषि के बारे में, राजस्थान के अंदर वालरा और दजिया। और यहाँ पे हम क्वेश्चन पर लौटते हैं और यहाँ पूछा गया है राजस्थान के किस जिले में झूमिंग प्रणाली की वालरा खेती होती है। तो ये वाला आपका रीजन कौन सा हो जाएगा? तीनों, जो हमारा साउथ वाला एरिया है, जो दक्षिणी राजस्थान की बात हो रही है, सदर्न राजस्थान की बात हो रही है, उस सदर्न राजस्थान के अंदर ये आपको एग्रीकल्चर देखने को मिलेगी, शिफ्टिंग कल्टीवेशन और jhuming cultivation, slash and burn cultivation in tribal area, followed by Banswara, Dungarpur और प्रतापगढ़, उदयपुर वाला जो एरिया है वहां आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर वालरा और दजिया के अंदर एक छोटा सा डिफरेंस है, वो आप समझिए। वालरा का मतलब होता है जो गरासिया वाला जो क्षेत्र है, जहां पर पहाड़ों पर जो हिली एरिया है, उस हिली एरियाज के अंदर जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है दैट्स नोन एज वालरा। और दजिया मतलब जो मैदानी क्षेत्र हैं, जो प्लेन वाले एरिया हैं, वहां पर जो ट्राइबल पर्सन्स के द्वारा, पीपल्स के द्वारा जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है उसको दजिया कहा जाता है। थोड़ा सा इसको पढ़ भी लेते हैं। What is jhuming cultivation and indigenous cultivation method of agriculture. Farmer slash and burn a point of land and start growing fruit crops. When soil fertility declines, they shift to another place and burn jungle again. मैंने जो समझा है वही है। It is indigenous cultivation method of agriculture, यानी कहने का मतलब जो हमारा कृषि का एक तरीका है वो एक तरीके से इंडिजिनस स्वदेशी तकनीक है कृषि करने की। दूसरा यहाँ पे कहा गया है farmers slash and burn a patch of land and start growing food crops. एक तरीके से जो फार्मर्स हैं जो एक पेच ऑफ लैंड यानी एरिया ऑफ लैंड, एक जमीन का एक भूभाग, एक टुकड़ा, उसको यहाँ पर एक तरीके से परती रखा जाता है, उस पर स्लैश और बर्न, उसे एक तरीके से जलाकर और कल्टीवेशन करते हैं, फिर आगे उसको बाद वो मूव फॉरवर्ड हो जाते हैं। When soil fertility declines, they shift to another place and burn jungle again. जहां पे अगर सॉइल की फर्टिलिटी उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर डिक्लाइन हो जाती है, जो मृदा की उर्वरता है वो वहां पे डिक्लाइन हो जाती है, फिर बाद में वो शिफ्ट कर जाते हैं दूसरे प्लेस के अंदर, और इस तरीके से जंगलों को बार बार जलाया जाता है। भारत सरकार ने इस पर रोक भी लगा दी है। तो एक तरीके से ये आप मान सकते हैं जूमिंग कल्टीवेशन। मैं समझता हूँ कॉन्सेप्ट हो जाता है। देखो मुझे समझाते हुए हमेशा ऐसा लगता है हर क्वेश्चन में मैं आपको ज्यादा से ज्यादा समझाऊं जितना मुझे आता है, बट समटाइम ये भी फील होता है कि आपके पास टाइम कम है, ये रिवीजन का टाइम है आपका, तो अब बिल्कुल ऑनलाइन क्लास की तरह तो मैं आपको नहीं पढ़ा सकता ऑनलाइन ऑफलाइन की तरह, बट मेरा ट्राई बेस्ट रहता है कि आपको कम टाइम के अंदर मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन मैं दे पाऊँ। तो यहाँ तक ही आपको समझ में आ गया होगा question number fifth about jhuming cultivation. Let's move forward to question number six. पग बावड़ी बाड़मेर में कहाँ स्थित है? यहाँ पर आपके आर्किटेक्चर से रिलेटेड है, आपके सिलेबस में भी है टेम्पल्स।
पैलेस जो आर्किटेक्चर है वहीं से बावड़ी पूछी गई है और ये आपका ऑप्शन हो जाएगा मोकलसर, ऑप्शन नंबर सी 6 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है match it temple and creator. यहाँ पे मंदिर और निर्माता की बात हो रही है, कौन सा मंदिर और उनके कौन से निर्माता हैं। जैसे ओसिया में सच्चियाई माता, ये किसने बनाया? तो इसका तो हो जाएगा फर्स्ट का तो दिख रहा है ऑप्शन 3 वत्सराज। ये वत्सराज आपने नाम सुना होगा, गुर्जर प्रतिहार पढ़ा भी होगा आपने राजस्थान हिस्ट्री के डायनेस्टी के अंदर, गुर्जर प्रतिहार। गुर्जर प्रतिहार जो छठी शताब्दी के अंदर इन द सिक्स सेंचुरी इसी, तो उस समय जो हमारे अरब से जो आक्रमण होता था, जो अरब इन्वेजन होता था, उसको रोकने के लिए गुर्जर प्रतिहारों की भूमिका थी। द्वारपाल कहा जाता था इनको, और उसमें से ही वत्सराज आपने पढ़ा होगा, नागभट्ट, नागभट्ट फर्स्ट, वत्सराज, नागभट्ट द्वितीय, मिहिर भोज वगैरह जितना, महेंद्रपाल, महिपाल तक। तो यहाँ पर जो ये वत्सराज, इन्हें रणहस्तिन की उपाधि दी गई थी, आपने पढ़ा होगा, आदिवराह। तो ये जो वत्सराज है, ये वत्सराज ने ओसिया में सच्चियाई माता मंदिर है उसका निर्माण किया। अब आपको मुझे बताना है ओसिया के अंदर जो टेम्पल है, मैंने आपको पढ़ाया भी है ऑनलाइन ऑफलाइन के अंदर, ये जो टेम्पल है वो कौन सी स्टाइल का बना हुआ है, कौन सी शैली है मंदिर निर्माण की या मंदिर वास्तुकला की, जो टेम्पल आर्किटेक्चर की कौन से स्टाइल के अंदर बने हुए टेम्पल है, वो आपको मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। बताओगे ना आप? नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट ऑप्शन है दिलवाड़ा का जैन मंदिर। तो ये जो दिलवाड़ा का जैन मंदिर है वो आप जानते हैं विमल शाह, विमल शाह ने इसका निर्माण किया। उसके बाद एकलिंग मंदिर, एकलिंग मंदिर तो आप सीधी बात समझ में आ जाती है, बप्पा रावल, हारित ऋषि के आशीर्वाद, आपने एक लाइन याद ही होगी आपको। और नाथद्वारा टेम्पल, ये जो नाथद्वारा टेम्पल है वो राज सिंह ने बनाया, ठीक है। नाथद्वारा टेम्पल राज सिंह तो आप जानते हैं औरंगजेब के प्रतिद्वंदी थे उस समय के अंदर, और यहीं पे ही बनास नदी के तट पर इस नदी, मंदिर का निर्माण किया गया राज सिंह के कार्यकाल में। तो ये चार ऑप्शन आपको यहाँ पर क्लियर हो गए। अब इसको आप सेट कर देना कौन सा ऑप्शन होगा। जैसे यहाँ पर ए का तो आ रहा है 3, ए का तो 3 हो गया, बी का सेकंड, सी का आपका हो गया 1 एंड डी का 4। तो A is the correct answer. Next question की ओर बढ़ते हैं, question number 8, where is Jahangir palace located in Rajasthan? यहां पर आपके पैलेस की बात हो रही है, पैलेस अच्छे से पढ़ के जाइएगा आप एग्जाम्स के अंदर, पैलेस के बारे में आपको जानकारी अच्छी तरीके से होनी चाहिए, क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। पैलेस और स्पेशली जो आपकी छतरियां, जो सेनोटैप्स हैं, अम्ब्रेला हैं, 32 खंभों की छतरी कहाँ है, 64 पिलर्स की कहाँ है, 8 पिलर्स की कहाँ पे, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा आप इस पिलर्स, इस अम्ब्रेला को अच्छे तरीके से पढ़ के जाना और पैलेस के बारे में भी जानकारी आपको होनी चाहिए। इसी पैलेस के संदर्भ में पूछा गया क्वेश्चन है, राजस्थान में जहांगीर के महल कहाँ है, जहांगीर पैलेस कहाँ है? तो ये जो जहांगीर पैलेस है ये आपका है पुष्कर के अंदर। ऑप्शन डी एट्थ का हो जाएगा, एट्थ का ऑप्शन डी हो जाएगा पुष्कर। पुष्कर के बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 9।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, और यहाँ पर आपसे पूछा गया है राजस्थान हिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर है, important sources of Rajasthan history, important sources of Rajasthan history, Rajasthan में राजस्थान के इतिहास के प्रमुख स्रोतों से लिया गया क्वेश्चन है, जिसमें हमने पढ़े थे अभिलेख, कॉइन्स, जो आपके इंस्क्रिप्शंस हैं, कॉइन्स हैं, उसके बारे में हमने पढ़ा था। वहीं पे आपको ये पूछी पूछी गई चीजें हैं प्रशस्ति के बारे में। देखिए प्रशस्ति जो वर्ड है वो शब्द बना हुआ है प्रशंसा से, टू प्रेज समवन। यहाँ पर प्रेज किसकी हो रही है? जो राजा हैं, जो किंग्स हैं उस समय के अंदर, उस राजवंश के, उस पर्टिकुलर डायनेस्टी के किंग्स हैं, उसकी यहाँ पर प्रशंसा पे, प्रशंसा के लिए जो लिखी गई चीजें हैं, जो डॉक्यूमेंटेड फॉर्म के अंदर है, ऑन द रॉक्स या स्टोन या किसी रिटर्न फॉर्मेट के अंदर, उसको कहा जाता है प्रशस्ति। और यहाँ पे चार प्रशस्ति हैं और उसके ईयर्स। आजकल ये वाला जो क्वेश्चन का ट्रेंड है वो ज्यादा देखा जा रहा है एग्जाम्स के अंदर, ऐसे क्वेश्चन अभी रिसेंटली ज्यादा आ रहे हैं। आपको पर्टिकुलर जो ईयर्स हैं वो आपको याद रखने और कौन से प्रशस्ति के साथ आपको मैच करना है। तो यहाँ पर चार ऑप्शंस दिखे जा रहे हैं, रणकपुर प्रशस्ति, कुंभलगढ़ प्रशस्ति, राज प्रशस्ति और बीकानेर प्रशस्ति। इसके राइट आंसर्स क्या होंगे, नाइन्थ के बारे में आपको जानकारी इसके अंदर देखनी है। फ्रेंड्स, इसके राइट आंसर्स में देखने से आपको पता लगेगा कि जो रणकपुर प्रशस्ति है वो आपका है 1439 एडी, 1439 एडी आपका हो गया रणकपुर प्रशस्ति। कुंभलगढ़ प्रशस्ति है आपका 1460 एडी, राज प्रशस्ति है 1676 एंड बीकानेर प्रशस्ति है 1594। तो ये आपका सही हो गया, option number A is the correct answer. इसमें जो राज प्रशस्ति है इसको अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 10, the people of Indus valley were not familiar with which of following domestic animal. Sindhu घाटी के लोग निम्नलिखित में से किस पालतू पशु से परिचित नहीं थे? Cow, bull, buffalo and horse. तो इसके अंदर जो हॉर्स है वो यहाँ पर, यहाँ से डोमेस्टिक एनिमल से परिचित नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, when was Chittorgarh fort included in the UNESCO world heritage site? यहां पर पूछा गया है चित्तौड़गढ़ दुर्ग को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में कब शामिल किया गया है। तो यहां पर आपके सामने ईयर्स हैं 2011, 2010, 13 एंड 2009। तो करेक्ट आंसर वुड बी 2013। 2013 के अंदर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर हमारा चित्तौड़गढ़ फोर्ट सम्मिलित हुआ, इसके अंदर इंक्लूड हुआ। छह फोर्ट थे, आपको नाम मुझे बताना है और कौन से फोर्ट हैं जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंटीग्रेट किया या इंक्लूड किया है। तो 2013 यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा चित्तौड़गढ़ फोर्ट। ठीक, next question, which of following pair is incompatible? निम्नलिखित में से कौन सा पेयर इनकॉम्पिटेबल है फोर्ट और hill on which it is built. जैसे हम फोर्ट के अंदर देखते हैं तो कोई भी फोर्ट है उसके अंदर क्या होता है, वो किसी न किसी हिल्स एरिया पे बनेगा, यानी माउंटेन्स पे बनेगा, या बनेगा किसी वाटर बॉडीज पे, रिवर पे, या बन सकता है एक तरीके से फॉरेस्ट के अंदर। ऐसे कहीं ना कहीं तरीके से सिक्योरिटी पर्पज से फोर्ट को बनाया जाता है, दुर्गों का निर्माण होता है। और यहाँ पर उनके जहाँ पर निर्माण हुआ है उस क्षेत्र के बारे में और उस फोर्ट के बारे में यहाँ पर मिसमैच ढूंढना है। तो जैसलमेर हिल आपकी हो जाएगी चिड़िया टूक, सिवाना हल्देश्वर ये तो राइट है, जालोर स्वर्णगिरी गोल्डन माउंट ये भी सही है, दौसा देवगिरी, जैसलमेर चिड़िया टूक ये गलत है, ये तो आपका आ जाता है मेहरानगढ़, नाम सुना होगा आपने, जो मेहरानगढ़ का किला है वो चिड़िया टूक पर है। तो ट्वेल्थ का हो जाएगा option A wrong. Question number thirteen को देखिए, from whom the literature Dayal Das has believed to origin of Rathore. तो यहाँ पे ऑप्शन क्या रहेगा, यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा साहित्यकार के बारे में पूछा है राठौड़ों की उत्पत्ति किससे मानी है, तो राठौड़ों की उत्पत्ति मानी है ब्राह्मण वंश के भल्लाराव से। Okay, question number fourteen, who was the ruler of Ranthambore at the time of Alauddin invasion. आपने पढ़ा होगा रानी पद्मिनी, अलाउद्दीन का युद्ध, राणा रतन सिंह तो उस समय मेवाड़ में थे। तो यहाँ पर रणथंभौर के शासक कौन थे? यहाँ पर रणथंभौर के शासक Hammir. Option A is the correct answer fourteen का। Fifteen, who among the following is not Panchpir. आप जानते हैं राजस्थान में जो लोक देवताओं के संबंध में जो फोक डेइटीज हैं उसमें पंचपीर हैं। अब इस पंचपीर में कौन से सम्मिलित नहीं है? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, ऑप्शन से आपको दिख रहा होगा मल्लीनाथ जी। ये मल्लीनाथ जी जो मालानी एरिया बाड़मेर वहां से संबंधित है, बाकी के अंदर ये पंचपीर के अंदर इंक्लूडेड है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपकी साइंस टेक से है, पार्सेक यूनिट है वो किसकी है? दूरी की है, समय की है, प्रकाश के चमक की है, चुंबकीय बल की है। Distance of time, flash of light and magnetic force किसकी इकाई है? पार्सेक। आपने पढ़ा होगा फिजिक्स के अंदर, क्लास इलेवेंथ के अंदर ही पढ़ा होगा, वहां पे आपको यूनिट्स के बारे में पढ़ने को मिलता है। तो पार्सेक किसकी है? पार्सेक आपकी हो जाएगी डिस्टेंस की, पार्सेक हो जाएगी डिस्टेंस की। Parsec unit is expressing distance of astronomical units in solar system. जो आप एस्ट्रोनॉमिकली डिस्टेंस को मेजर करते हैं उसकी पार्सेक यूनिट होती है, पार्सेक इकाई होती है, जो लंबी दूरी के लिए आप इसको मेजर करते हैं। और ये होती है आपकी three point zero nine ten to power thirteen kilometre, three point zero nine three point zero nine ten to power thirteen kilometre. Okay, ये आपको कहलाती है, ये आपकी दूरी होती है पार्सेक। नेक्स्ट है इन्वेंटेड ऑफ टेलीस्कोप। टेलीस्कोप की बात हो रही है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, गैलीलियो। बट होता क्या है, कभी-कभी हम बेसिक सी चीजें हैं उसको अवॉइड इग्नोर कर लेते हैं, बट समहाउ हम उसको मिस्टेकन भी गलत गलत कर देते परीक्षा में, एग्जाम्स में, तो वो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए कुछ सिंपल क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे, that is Galileo. Question number 17 के बाद 18 पे आते हैं। In which part of the plant does not mature ovary transform into? ये आपके बायो से रिलेटेड है। पादपों में परिपक्व अंडाशय पादप के किस भाग में परिवर्तित होता है? तो स्त्री केसर। जैसे आप फ्लावर्स पढ़ते हैं, आपने पढ़ा होगा क्लास 6 7 8 के अंदर जो फ्लावर्स की एनाटॉमी है उसके अंदर आपके एंडोशियम, गायनोशियम, उसके बाद बाहर की ओर आपके पेटल्स होते हैं, कैलिक्स होते हैं, आपने पढ़ा होगा। तो उसके अंदर जो ओवरीज हैं वो ओवरीज आगे जाके ट्रांसफॉर्म हो जाती है आपके एक्सेप्टर के अंदर स्त्री केसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये केसर मतलब आप वो केसर सेफ्रॉन से मत इसको इंडिकेट करना, वो केसर अलग है, ये अलग है। ये बेसिकली जो आप फ्लावर्स आप देखते हैं, जैसे आप कोई भी फ्लावर्स आप देखते हैं तो आपने इस तरीके से देखा होगा, यहाँ पर बीच में ये एंडोशियम्स होते हैं जिसे हिंदी में कहते हैं पुंकेसर, और बाद में जाके एक होती है आपकी स्त्री केसर, जहां पर जो फर्टिलाइजेशंस होता है फ्लावर्स के अंदर, उसके लिए हम बात हो रहे हैं। जो परिपक्व जो अंडाशय जो यहाँ पर ओवरीज है वो बाद में जाके एक्सेप्टर में ट्रांसफॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of following disease are caused by water pollution? Water pollution से कौन सी डिजीज होती है? हैजा, टाइफाइड, बोथ हैजा एंड टाइफाइड और नन ऑफ अबव। तो राइट आंसर दोनों हो जाएंगे, बोथ हैजा एंड टाइफाइड। नेक्स्ट है फाउंड इन रेड एंट्स, लाल चींटियों में पाया जाता है acetic acid, formic acid, citric acid and phosphine. आप एसिड बेस पढ़ते हैं केमिस्ट्री के अंदर तो फर्स्ट स्टार्टिंग इस चैप्टर की यहाँ से होती है, स्टार्टिंग में उसका जो एक बैकग्राउंड है उसके लिए यहाँ पर ये चीजें आपसे रिपीट होती है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है रेड एंड्स के अंदर कौन सा पाया जाता है, that is formic acid, S C W H आपने पढ़ा होगा फॉर्मिक एसिड। तो ये जो फॉर्मिक एसिड है वो आपके रेड एंड्स के अंदर पाया जाता है। साइट्रिक एसिड तो आप जानते हैं, जो साइट्रस जो फूड है हमारा, साइट्रस जो फ्रूट है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा।
उसके बाद acetic acid C H three C W H, ये आपने पढ़े होंगे केमिस्ट्री के अंदर, ये फॉर्मिक एसिड आपको याद रखना है, क्योंकि फॉर्मिक का जो नाम है वो भी फॉर्मिका, फॉर्मिका मतलब होता है रेड एंड्स, जो एंड्स का नाम है, ग्रीक वर्ड है, लेटिन वर्ड है, उसको फॉर्मिका, और वहीं से उनमें पाया जाने वाला जो एसिड है वो formic acid. Okay, next question है, ये आपका आईसीटी से स्टार्ट है, कंप्यूटर, बहुत बेसिक वाले क्वेश्चन है कंप्यूटर के। तो what is the full form of PC? PC का पूरा नाम क्या है? तो option number C, personal computer, ये सब हम जानते हैं। Following is not non impact printer. Printer आपने पढ़े होंगे, impact printer, non impact printer. Option है laser printer, thermal printer, dot matrix printer, inkjet printer. तो जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है वो राइट आंसर हो जाएगा 22 का। Question number 3, tropical cyclone occurs in, उष्णकटिबंधीय चक्रवात किसमें घटित होते हैं? Tropics only, tropics and sub tropic, sub tropic only, tropics and extra tropics. तो यहाँ आपको साइक्लोन के बारे में बताना है, तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ट्रॉपिक्स एंड एक्स्ट्रा ट्रॉपिक्स के अंदर ये आपके उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं। चक्रवात तो आप जानते हैं, साइक्लोन लो प्रेशर बन जाता है। टॉर्नेडो, हरिकेन आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी के अंदर। Question number 24, fogs are form due to, fogs यानी जो धूम कोहरा है किसके कारण से बनता है? Conduction, radiation, mixing of warm and cold air mass. तो देखिए कंडक्शन रेडिएशन का मतलब क्या होता है, जैसे ये हमारा एक सिंपल आपको एग्जांपल बता रहा हूं, ये हमारा एक वाटर बॉडी है, ये ओशन है, ओके, और ये ओशन का यहाँ पर ये तट है। जब यहाँ पर सनरेज यहाँ पर आएगी, सनरेज आएगी तो यहाँ पर क्या रेडिएशन हो रहा है, और जो ये कोस्टल एरिया है उसका जो टेम्परेचर है, ये जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज होगा। टेम्परेचर इंक्रीज होता है उसको कहा जाता है रेडिएशन। जब यहाँ पर एक तरीके से रेडिएशंस होता है और बाद में जाके उसका कंडक्शन होता है, वो फैलता है और बाद में जाके ये कहीं ना कहीं जाके mixing of warm and cold air mass यहाँ पे बनता है और फॉक्स बनता है। मैं एक जनरली एग्जांपल बता रहा हूँ कंडक्शन, रेडिएशन और आ, किसे कहा जाता है, जिसे हिंदी में कहा जाता है चालन सहवन, संवहन, कंडक्शन संवहन होता है। जैसे आप कभी बकेट के अंदर इलेक्ट्रिक गीजर को आप डालते हैं, रोड को डालते हैं, तो कंडक्शन होता है, नीचे से वो धीरे धीरे जो एनर्जीज है, जो हीट है वो सर्कुलेट होती है। तो एक तरीके से तीनों यहाँ पे ऑप्शन सी होंगे, mixing of warm and cold air mass, जब जाके फॉर्म फॉग बनता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, where was first cement factory started in Rajasthan? Rajasthan में पहले सीमेंट कारखाने की शुरुआत कहाँ हुई? निम्बाहेड़ा, लाखेरी, कोटन, भोपालगढ़। तो यहाँ पे जो लाखेरी है वहां पे सबसे पहले बूंदी के अंदर सीमेंट फैक्ट्री यहाँ पर स्टार्ट हुई थी, लाखेरी के अंदर।
1970। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill the blank is the policy that helps integrate domestic economy with the world economy. यहाँ पर ऐसी कौन सी पॉलिसी है जिसको इंट्रोड्यूस किया गया था 1991 के बाद? इंडियन इकोनॉमी का क्वेश्चन है, जहां पर जो डोमेस्टिक इकोनॉमी है, जो हमारी घरेलू अर्थव्यवस्था है, उसको वर्ल्ड इकोनॉमी यानी विश्व अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ा गया है। <coughs> सॉरी, इसके साथ जोड़ा गया है। तो यहाँ पर पॉलिसी लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और नन ऑफ अबव। तो यहाँ पर जो ग्लोबलाइजेशन है इसे कहा जाता है वैश्वीकरण। आपने पढ़ा होगा 1991 के अंदर हमारा आफ्टर 1990 इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया था और बाद में जाके यहाँ पर तीन पॉलिसी, यहाँ पर एलपीजी आपने नाम सुना होगा, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, इस पॉलिसी को लाया गया था। और बाद में जाके जो इकोनॉमिक रिफॉर्म हुए थे, नरसिंहा समिति आपने नाम पढ़ा हुआ, तो ये जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स वाला जो क्षेत्र है, जो आपके सिलेबस के अंदर भी लिखा हुआ, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स पढ़ के जाइएगा इस एलपीजी के बारे में। लाया भी इसलिए गया था, उस समय हमारी जो इंडियन इकोनॉमी थी वो थोड़ी कंजर्वेटिव थी, यानी प्राइवेट सेक्टर्स को उतना उस तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा था, जो भी ध्यान था जो पब्लिक सेक्टर गवर्नमेंट सेक्टर की ओर ही ध्यान दिया जा रहा था। लाइसेंस प्रणाली थी जिसे कहा जाता है कोटा प्रणाली, लाइसेंस करप्शन ज्यादा थे, कोई भी कंपनी को स्टार्ट करना है तो बहुत एक जो रेड टेप है, एक तरीके से लाल फीताशाही को प्रोसेस को करप्शन को फॉलो किया जाता। कोई पर्टिकुलर कंपनी है वो अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर पा रही थी, तो ऐसे बहुत सारे क्राइसिस थे, गल्फ वॉर वगैरह। तो वहां पे जाके बाद में जाके इस इस पॉलिसी को लाया गया एलपीजी को, और यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लोबलाइजेशन। आज भी हम देखते हैं कि हम वर्ल्ड के साथ कनेक्टेड हैं, जिसे कहा जाता है ओपन इकोनॉमी। मैंने आपको पढ़ा है इकोनॉमी के सेशंस के अंदर, आप ऑनलाइन के अंदर भी देख सकते हैं इकोनॉमी का जो बेस जो पार्ट है उसकी स्टार्टिंग ही हमने वहां से की थी with banking system of India. ये पूरा मैंने आपको पढ़ा है, ऑन ऑनलाइन में आपको जोनटेक के चैनल पे मिल जाएगा, आप उसको रेफर कीजिएगा। उसको ही कहा जाता है ओपन इकोनॉमी। एक तरीके से जो पर्टिकुलर कंट्री है उसका एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, जो इंपोर्ट हो रहा है और जो एक्सपोर्ट हो रहा है उसको कहा जाता है ओपन इकोनॉमी। यहाँ पर एक तरीके से कोई भी कंट्री है उसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो रहा है, और आजकल हर कंट्री के लिए नेसेसरी मैंडेटरी हो गया, पूरा प्रोडक्शन तो इन कंट्री तो होगा नहीं, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है और इसीलिए इसे ओपन इकोनॉमी कहते हैं। और इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण। देखिए 1991 के अंदर इकोनॉमी रिफॉर्म आए थे इंडिया के अंदर, एक तो थे स्ट्रक्चरल रिफॉर्म और एक स्टेबलाइजेशन मेजर्स। स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के अंदर आपके प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन को लाया गया था। निजीकरण, लिबरलाइजेशन को कहा जाता है उदारीकरण और ग्लोबलाइजेशन को कहा जाता है वैश्वीकरण। हिंदी को छोड़िए, इंग्लिश को आप ध्यान रखिए एलपीजी। और इस एलपीजी के अंदर जो लिबरलाइजेशन है उसके अंदर deregulation, financial sector, tax reforms लाए गए, जो फॉरेक्स रिफॉर्म्स थे वो लाए गए, जो ट्रेड पॉलिसी हमारी व्यापार की नीति, अगर इसको डिटेल में पढ़े तो राजकोषीय घाटा जो फिस्कल डेफिसिट है, उसके बाद बैलेंस ऑफ पेमेंट बीओपी भुगतान संतुलन आपने पढ़ा होगा इकोनॉमी के अंदर, उसकी यहाँ पर चर्चा हो रही है इस क्वेश्चंस में। एक बार आप जरूर पढ़िएगा इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, क्वेश्चन आएगा यहाँ से।
Question number 27, which of following is cold current? निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी धारा है? Gulf Stream, Kuroshio, Guinea and Falkland. यहाँ पे आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी का क्वेश्चन है और इस वर्ल्ड ज्योग्राफी के अंदर आप पढ़ेंगे करंट्स को। ये जो धारा है आपने पढ़ा भी होगा ज्योग्राफी के अंदर, करंट्स क्यों सर्कुलेट होती है। जैसे आपने देखा होगा कभी समंदर किनारे गए हो तो कभी तालाब के किनारे जनरली आप गए हो तो आपको कुछ इस तरीके से जो मूवमेंट है वो आपको देखने को मिलता होगा। वेव आपने पढ़ा होगा फिजिक्स के अंदर, डिस्टरबेंस, ये जो वेव है उससे रिलेटेड ही है धारा, ठंडी धारा, गर्म धारा। जितनी भी हमारा जो वर्ल्ड एरिया है, अलग अलग कॉन्टिनेंट है, वहां पे धाराएं चलती हैं, करंट्स चलते हैं ड्यू टू कोरियोलिस फोर्स, जो अर्थ का कोरियोलिस फोर्स है उस कारण से। और अलग अलग ये जो नाम है वो उस पर्टिकुलर एरिया जहां से वो करंट फ्लो होती है, जिस कारण इसके नाम गल्फ स्ट्रीम है, क्यूरोशिवा, फॉकलैंड, तो फॉकलैंड आइसलैंड है, वहां से ये आइलैंड्स होती हुई बढ़ती है, दैट्स वाई इसको फॉकलैंड नाम दिया गया है। तो ऐसे अलग अलग वर्ड्स के अंदर करंट्स हैं, जल धाराएं हैं, और यहाँ पर पूछा गया है ठंडी और गर्म। देखिए ठंडी भी है, कोल्ड भी होती है और वार्म भी होती है। यहाँ पे कोल्ड करंट के बारे में पूछा गया है, तो ये जो तीनों गल्फ स्ट्रीम, क्यूरोशिवो और गिनी, ये तो आपकी हो गई वार्म करंट। तो ये जो फॉकलैंड है ये आपकी आ जाएगी कोल्ड करंट। ये आपके कोल्ड करंट के अंदर ये करंट है। और आप देखें यहाँ मैप के अंदर मैं आपको बताता हूँ, जैसे आप ये ओशन करंट के अंदर देख रहे हैं महासागर ये जल धाराओं के बारे में, तो ये जो फॉकलैंड वाली जो करंट है, ये जो फॉकलैंड की करंट आपको देखने को मिलेगी हमारा सदर्न अटलांटिक ओशन है, वहां पे आपको देखने को मिलेगी फॉकलैंड करंट। इसमें मैप में आपको मैं और डिटेल में बताता, अगर स्पेशली इसका अलग से ही होता तो मैं आपको बताता। देखिए ये रहा आपका फॉकलैंड करंट, ये आप देख रहे हैं, ये आपका तो हो गया सदर्न अमेरिका। ये हम बात करें अटलांटिक ओशन, और यहाँ पर आप ये फॉकलैंड आइलैंड देख रहे हैं और यहीं से ये करंट आ रही है, ठंडी करंट, इसलिए इसे कहा जाता है फॉकलैंड करंट। ओके, ये आपका हो गया दक्षिण अमेरिका की बात करें, जो हमारा अटलांटिक वाला जो एरिया है वहां से हम इसको चर्चा कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी धारा नहीं है? अब यहाँ पे कौन सी कोल्ड करंट नहीं है उसको आपको जानकारी लेनी है। Peru, Gulf Stream, Labrador and Okhotsk. देखिए पेरू, लेब्राडोर, ओखोटस्क और गल्फ स्ट्रीम, ये जो गल्फ स्ट्रीम है वो आपकी वार्म करंट है, वार्म करंट है। देखिए एक चीज और मैं बताता हूँ, आपके एग्जाम के लिहाज से करंट मुझे इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगता, बट समहाउ अगर एग्जामिनर थोड़ा सा इसको डिफिकल्ट बनाना चाहता है तो यहाँ से क्वेश्चन लेगा। थोड़ा कॉन्सेप्चुअल और याद रखने वाली चीज़ें इसके अंदर ज़्यादा हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी के अंदर स्पेशली आपके जो माउंटेन है, उसके बाद आपकी जो जल संधियां हैं उसको आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। रिवर्स हैं आपकी, रिवर्स के बारे में डैन्यूब जो यूरोप की रिवर्स है उस पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। और डेजर्ट एरिया, अलग अलग जो कॉन्टिनेंट के अंदर डेजर्ट है उनके क्या क्या नाम है, सहारा कहाँ है, नामीबिया का डेजर्ट किधर है, उसकी लोकेशन भी पूछ सकता है। सहारा अफ्रीका के कौन से लोकेशंस के अंदर सहारा रेगिस्तान मिलता है, या फिर आपसे जो ग्रास लैंड है ये पूछ सकता है, पंपास, प्रेरी, कैंटरबरी। तो ये जो चीजें हैं पूछी जा सकती है। माउंटेन्स के बारे में पूछा जाता है, कौन सा टर्शरी टाइम के माउंटेन्स हैं, हिमालय है। उसके बाद आपसे पूछा जा सकता है माउंट रॉकी, रॉकी की जो सर्वोच्च पर्वत चोटी उसका नाम क्या है, उसका पिक का नाम क्या है, ऐसे जो चीजें हैं कॉकेशस वगैरह वो पूछे जा सकते हैं। कौन सी रिवर को कोल रिवर कहते हैं, कौन सी रिवर को ऑयल रिवर कहते हैं, कॉन्गो रिवर्स के बारे में पूछा जाता है, कौन सी रिवर्स है जो कैप्रिक लाइन ऑफ कैंसर्स को क्रॉस करती है, कौन लाइन ऑफ कैप्रिकॉन को क्रॉस करती है, ऐसी चीजें पूछी जाती हैं स्टेटिक जीके के अंदर with respect to Indian geography, sorry world geography. तो यहाँ पे जो गल्फ स्ट्रीम है, गल्फ स्ट्रीम बेसिकली आपका जो ये आप नॉर्थ अमेरिका देख रहे हैं, मैप में देखिएगा, ये जो नॉर्थ अमेरिका वाला एरिया है और यहाँ पर आपको गल्फ स्ट्रीम देखने को मिलेगी, जो रेड के अंदर है ये वार्म करंट है, और ये बाद में मैक्सिको से जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है वो आपको याद रखना है, गल्फ ऑफ मैक्सिको से होते हुए ये बाद में जाके लेब्राडोर से मिल जाती है। लेब्राडोर की जो करंट है ठंडी और गर्म यहाँ पर मिल जाती है, तो यहाँ पर फिशिंग भी ज़्यादा होती है। ये आपका कॉन्सेप्ट हो गया गल्फ स्ट्रीम यूरोप, इसे यूरोप का कंबल भी कहा जाता है, यानी गर्म रखती है जो कोस्टल एरिया है वहां पे फिशिंग हो सके। Question number 29, when was Indian Institute of Space Science and Technology Thiruvananthapuram established? यहाँ पे पूछा जा रहा है भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान एवं तकनीकी संस्थान तिरुवनंतपुरम की स्थापना कब हुई? 14 सितंबर 2008, 14 सितंबर 2007, 14 सितंबर 2010, 14 सितंबर 2005। तो करेक्ट आंसर will be 14 सितंबर 2007। ऑप्शन हो जाएगा 29 का बी, 14 सितंबर 2007। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर बढ़ेंगे। यहां पर आपके स्पेस से क्वेश्चन पूछा गया है, when was Chandrayaan 2 successfully launched? Chandrayaan 2 के बारे में पूछा जा रहा है कब इसे सक्सेसफुली लॉन्च्ड किया गया। 22 जुलाई 2018, 22 जुलाई 2029, नेक्स्ट है 22 जुलाई 2017, 22 जुलाई 2020। इसमें से आपको याद रखना है चंद्रयान की डेट आपसे पूछी गई है, कौन सी डेट होगी। सो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा 22 जुलाई 2019, 22 जुलाई 2019 राइट आपको करना है। देखिए जितना भी आप स्पेस टेक्नोलॉजी को पढ़ के जाएंगे आपके साइंस एंड टेक में भी है, उस पर करंट से रिलेटेड आप जरूर उसमें पढ़िएगा। जैसे आपके अभी रिसेंटली कौन से प्रोजेक्ट हैं जो स्पेस मिशन है वो भी लॉन्च किए गए, जैसे आदित्य मिशन है, इसके बारे में बात हो रही है। उसके बाद आपका जो शुक्र या सॉरी जो शुक्र का मिशन है, वीनस का प्रोग्राम है, वो भी चर्चा में है। साथ में गगनयान जरूर पढ़ के जाइएगा। गगन के साथ जो हमारा मार्स ऑर्बिटल मिशंस हैं उसके बारे में पढ़िएगा। और मेरा पूरा सेशन है साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे, स्पेसिफिक स्पेस टेक्नोलॉजी। मुझे स्टूडेंट ने कहा था सर ये समझ में नहीं आया, तो मैंने अलग से बना दिया सेशन, तो आप उसको रेफर कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएगा स्पेस टेक्नोलॉजी। ओके, तो यहाँ पर आपका डेट हो जाएगी 22 जुलाई 2019। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्कीम से रिलेटेड है। इंदिरा गांधी क्रेडिट कार्ड योजना के तहत सरकार द्वारा कितने प्रतिशत दर निर्धारित की गई है? इंदिरा गांधी क्रेडिट कार्ड योजना आप जानते हैं जो पचास हजार तक ऋण मुक्त ब्याज की बात हो रही है, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है यहाँ कितना परसेंट की बात हो रही है, तो यहाँ पर परसेंट हो जाएगा टेन परसेंट। जो टेन परसेंट का ऑप्शन है, option number C ten percent. Question number thirty two, Swachh Bharat mission two point zero कब लागू किया गया? तो जो स्वच्छ भारत मिशन टू पॉइंट जीरो है वो सेकंड वर्जन है, वो टू अक्टूबर, सेकंड अक्टूबर ऑफ 2021 को लॉन्च किया गया था। स्कीम्स हैं, स्कीम्स के बारे में डेटा ही है, ज्यादा यहाँ पर दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, इसको कॉन्सेप्ट तो इतना ज्यादा नहीं कि आप समझो। जो डेटाज हैं वो आप स्कीम्स के बारे में जरूर पढ़िएगा, जैसे इसकी लॉन्चिंग डेट कब है, स्लोगन कौन सा है, ये चीजें पूछी जाती हैं। और पूरा एक मेरा सेशन है स्कीम्स के बारे में, आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, आप वहां से पढ़ सकते हैं स्कीम्स के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री आवास योजना किस मंत्रालय के अधीन है? तो ये आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय, ministry of housing and urban affairs, Awas Yojana. Amrit mission में कितने का बजट रखा है? यहाँ अमृत मिशन के बारे में बात हो रही है, मैंने आपको पिछले सेशंस के अंदर में भी बताया था अमृत मिशन के बारे में, उसी से पूछा गया क्वेश्चन है कितने का बजट रखा गया है, तो fifty thousand crore. By whom was union budget 23-24 presented in parliament? ये क्वेश्चन आप बताएं, बहुत इजी क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए 35 का। अब हम बात करते हैं question number 36, Who has become the first woman military officer of country to be posted in Siachen Glacier? Siachen Glacier में तैनात होने वाली देश की पहली महिला सैन्य अधिकारी कौन बनी? देखिए करंट अफेयर जरूर पढ़ के जाइएगा, कम से कम छह महीने का तो पढ़ के ही जाइएगा, ज्यादा तो एक साल की तो बात मैं करता हूं, बट कम से कम एटलीस्ट सिक्स मंथ आपको प्रिपेयर करना है करंट अफेयर में, और उसमें स्पेसिफिक करंट अफेयर में राजस्थान के अंदर जो राजस्थान गवर्नमेंट की जो योजनाएं हैं, जो ऐसे नवाचार हैं, जो इनोवेशन है, उसको जरूर पढ़िएगा। साथ में जो आपके स्पोर्ट्स पर्सनैलिटीज हैं उसको पढ़िएगा, और स्पेशल रेफरेंस ऑफ वुमेन्स, जो वुमेन्स हैं उसके बारे में आपको जरूर पढ़ना है। और यहाँ भी महिलाओं से संबंधित ही प्रश्न पूछा जा रहा है, क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे पूछा जा रहा है पहली महिला सैन्य अधिकारी कौन बनी जो सियाचिन ग्लेशियर, बहुत स्ट्रेटेजिक पोजीशन है सियाचिन। तो यहाँ पर captain Avani Chaturvedi, captain Bhavna Singh, captain Shiva Chauhan, captain Tanishka Chaudhary, चार ऑप्शन है। सोचिए आप, थोड़ा सोचिए, मैं टाइम देता हूं आपको बार बार सोचने का, आप सोचिए इसका राइट आंसर क्या होगा। थोड़ा दिमाग पे भी जोर लगाना बड़ा जरूरी है। कुछ समझ में आया? कभी न्यूज़पेपर के अंदर पढ़ा हो, कभी न्यूज हाईलाइट्स न्यूज टीवी के अंदर देखी हो, तो इसका जो राइट आंसर है captain Shiva Chauhan. Okay, next question है, who has become the first woman in the world to participate in Qatar marathon to be held in January 2023? जनवरी 2023 में आयोजित कतर मैराथन में भाग लेने वाली विश्व की पहली महिला कौन सी है? तो यहां पर है Sufiya Khan, option A is the right answer. Question number 38, 2025 में विश्व एथलेटिक्स चैंपियन की मेजबानी निम्नलिखित में से कौन सा शहर करेगा? वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की यहां पर होस्ट की बात हो रही है, तो ये होस्ट करेंगे Tokyo. Option B is the correct answer. Question number 39, at which place in the state in the 18th National Scout Guide Jamboree was organized on January 4 to 10, 2023? Rohat, Pali, Tiwari, Jodhpur, Biratnagar, Jaipur और जादिन पाली। तो यहाँ पर जो रोहट पाली है वहां पर राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी का आयोजन किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप जरूर पढ़िएगा, याद रखिएगा, रोहट पाली। क्वेश्चन नंबर 40 है, who was the made the vice president of 20 point programme? 20 सूत्री कार्यक्रम, ये राजस्थान की अर्थव्यवस्था में आप पढ़ोगे, राजस्थान इकोनॉमी के अंदर 20 सूत्री कार्यक्रमों का उपाध्यक्ष किसे बनाया है? Ashok Gehlot, Sandeep Yadav, doctor Chandrabhan, Sachin Pilot. तो right answer will be doctor Chandrabhan. Okay friends, तो ये हमारे हो गए 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन राजस्थान की टेस्ट सीरीज नंबर 6 के। नेक्स्ट भी आपकी up to 4 test series pending है, वो भी आपके टाइम टू टाइम जैसे सेशन आपके लिए शेड्यूल है उसके अकॉर्डिंग आपको यूट्यूब पर मिलती जाएंगी। जोनटेक के चैनल पे आप बने रहिएगा। और साथ ही अगर कुछ सेगमेंट के अंदर, टॉपिक्स के अंदर आपको दिक्कत आ रही है, थोड़ा थोड़ा समझने में आपको डाउटफुल लग रहा है, तो आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। मैं ट्राई करूंगा जितना मुझसे हो सकता है मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करूं।
तो आप बिल्कुल अच्छे तरीके से विदाउट एनी हेजिटेट अच्छे से प्रिपेयर होके एग्जाम में जाना है आपको, कॉन्फिडेंस बनाए रखना, क्योंकि अभी जो लास्ट का जो टाइम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रूशल भी है आपके लिए। थोड़ा आप स्ट्रेस में भी होंगे, बट आपको स्ट्रेस में नहीं रहना है। आपने जो मेहनत की है उस पर आपको बिल्कुल बरकरार रहना है, उस पर विश्वास करना है। और मुझे भी बिल्कुल डाउट नहीं है, I have no doubt you will crush it. आप आराम से इसको क्रश कर लोगे एग्जाम को और अच्छी तरीके से सिलेक्शन लोगे, तो आपको बिल्कुल डाउटफुल नहीं रहना है। और लास्ट प्रिपरेशन के अंदर ऐसी भी चीज़ें नहीं करनी है जो आपके लिए कॉन्फिडेंस को कम करें। ऐसे टॉपिक जो आपको समझ में ही नहीं आए थ्रू आउट ईयर, उसको आप लास्ट में पढ़ने की कोशिश मत कीजिएगा। अगर हो पाता है आपसे तो बात ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ छोड़ देना, बट ज़्यादा उस पर स्ट्रेस आउट मत करना जो आपके बस की बात नहीं, जो आपको समझ में ही नहीं आ रहा है, क्योंकि अब टाइम बहुत कम है। ऐसे टॉपिक जिस पे आपका अच्छा कमांड है उसको आप और मजबूत कीजिए, हो सकता है वो वहाँ पे कवर अप हो जाए। नॉन टेक का सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आपके कहीं ना कहीं मार्क को स्केल अप कर देगा, ग्रेड अप करेगा, बढ़ाएगा, हमेशा आपको मैदान में रखेगा जीतने के। तो इस नॉन टेक को अच्छे तरीके से पढ़िए। सिलेबस बहुत वास्ट है, मैं जानता हूँ सिलेबस वाकई बहुत वास्ट है, बट आपको पढ़ना पड़ेगा, you have to be study, और कोई ऑप्शन नहीं है और कोई रास्ता नहीं है। So best of luck for your preparation. फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट टेस्ट सीरीज नंबर 7 के साथ नेक्स्ट फ्यू डेज के अंदर। Okay friends, thank you.